तो आप लोगों का प्यार नॉनसेंस करेगा इजहार, बन रही मेरी video में हमेशा के लिए लगातार। तो आज के video में हम सिर्फ तगड़ा decoration का काम करने वाले हैं, जो कि एकदम रियलिटी को शो करता है, बिल्कुल भी इधर उधर एकदम रियलिस्टिक। और video लेट से आने का मेन कारण है कि minecraft वालों ने कुछ ऐसा ही अपडेट दे दिया कि पूरा काम तमाम ही हो गया। मेरा मेन मकसद था इसमें decoration के लिए सी से जुड़ी ऑल सारी सामग्री, जैसे कि सी लैटर्न, सी पिकल और कोरल वोरल जैसे कि होता है, और लिली पैड, ये तो मेस बायोम में मिलता है। लेकिन minecraft वालों ने वाइल्ड अपडेट के नाम पर ऐसा चूना लगाया कि पूरा कंटेंट बर्बाद करके ही रख दिया। जैसे कि ना वार्डन सिटी आया, ना वार्डन आया, ना मेस बायोम आया, आया है तो सिर्फ एक बग आया है जो कि मेरे <laughs> सी मैनेजमेंट का पूरा कंटेंट ही बर्बाद करके रख दिया। पानी के अंदर कुछ दिखाई नहीं दे रहा था, इतना पिटाई हुआ है, इतना पिटाई हुआ है कि मुँह लटका कर वापस आ गए हैं। लेकिन कोई बात नहीं, decoration के लिए एक सी लैटर्न ही नहीं मिला है ना, बाकी सब कुछ तो आ जाएगा। तो बता दो कि मैंने अपने पिछले video में आधी गेट कंप्लीट कर लिया था, आधी गेट बाकी थे जो मैंने video में ना सही ऐसे ही पूरी गेट कंप्लीट कर ली। उसके बाद मैंने पूछा था स्टेयर्स बनाओ या गेट की वाल बनाओ, तो स्टेयर्स की वाल बनाने की रिकॉर्डिंग आई थी, लेकिन मैंने ऐसे ही बना दिया। तो ऊपर जो गेट आपको दिखाई दे रहा है ध्वज, वहाँ पे मैं लाल झंडा लगाने वाला हूँ, मतलब बनाने वाला हूँ वहाँ पे, ऐसे कि झंडे की तरह दिखाई दे, मतलब कि एकदम पूरी डेंजरस फील आए देखकर। तो यही मैंने गेट को रियल लुक देने के लिए यहाँ पे रिवर बना दिया, बड़ा सा रिवर जो कि यहाँ पे रियल लुक देगा। और इसके ऊपर एक ब्रिज बनाएंगे काट के, जो कि एकदम फ्रेश दिखाई दे, वुड का बनाएंगे। उसके बाद ये जो मेन मकसद है इसका, ये जो पहाड़ दिखाई दे रहा है जो मैंने कट करके रखा हुआ है, इसके सिमिलर बनाएंगे दोनों साइड का। ये आज ये काम है, ठीक है। उसके बाद दोनों साइड का पहाड़ बड़ा बड़ा करेंगे, लेकिन सी लैटर्न और सी पिकल नहीं मिला, लेकिन अब हम इसका यूज़ कर सकते हैं बोन मिल का, जो आके आप सोच रहे होंगे कैसे, लेकिन आप बताते हैं कैसे। तो कहाँ पे है सी, हाँ अच्छा यहाँ पे बोन मिल, बोन, बोन से बोन मिल तो है ही, ठीक है। चलो अब इसका यूज़ करते हैं। देखो ये जो यहाँ पे डर रहता है वहीं पे सिर्फ काम करता है, या जहाँ पे यहाँ पे नहीं काम करेगा। सिर्फ दो ब्लॉक, मतलब दो ब्लॉक का डीप होना चाहिए, मतलब जैसे कि यहाँ पे, यहाँ पे तो मैंने ये सब पहले चेक किया हुआ था कि ये सही से काम कर रहा है कि नहीं। तो इसको ग्रास को तोड़ तोड़ देंगे और बार बार करेंगे तो ये डेड कोरल उगेगा, जैसे कि पीला वाला डेड कोरल होगा और फिर से तोड़ कर फिर से लगाएंगे तो हाँ फिर से होगा। तो ऐसे ही करके हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। अब ध्यान से देखना, पानी के अंदर ये फ्रेश दिखाई दे रहा है, लेकिन दूर तक देखो, दूर तक बिल्कुल भी फ्रेश नहीं दिखाई दे रहा है, धीरा एकदम स्लोली दिखाई दे रहा है। इतनी देर तक देखने का इंतजार करेंगे तब तक सांस के बुलबुले खत्म हो जाएगी और पिटाई जोरदार सी होगी। अब इस वर्ल्ड का सबसे मेन काम मैं बताने जा रहा हूँ, जो कि बहुत ज़्यादा एपिक है मेरे वर्ल्ड के लिए, बहुत ज़्यादा एपिक, जो कि ऊपर से देखने पर काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल दिखाई देगा, मतलब जल्दी भी समझ में भी आएगा। अबे उतरते समय फायर रॉकेट कौन चलाता है बे, कोई बात नहीं। तो अभी मैं जो बता रहा हूँ उसको जस्ट इमेजिन करना है। ये जो आपको पहाड़ दिखाई दे रहा है पूरा नहीं दिखाई दे रहा है, रेंडर डिस्टेंस बढ़ा लेते हैं, जस्ट वन मिनट नहीं, वन सेकेंड नहीं, तीस सेकेंड, चुप चलो हो गया।
तो जस्ट अब इमेजिन करना ये, क्योंकि ये मेरे वर्ल्ड को एक अलग डायरेक्शन में ले जाएगा, एक मेरे किंगडम को। अब ध्यान से देखना है, ये दूर दूर तक पूरी फ्रेश दिखाई दे रही है, जो कि ये पहाड़ है और ये पूरी नेचुरली बना है, मैंने नहीं बनाया है, पूरी नेचुरली बना हुआ है और जो कि काफ़ी ज़्यादा रियलिस्टिक लगता है। और ये जस्ट इमेजिन करो, मैं ऊपर से दिखाऊंगा, आज जो आपको ऊपर से देखने पर जो व्यू आएगा ना, काफ़ी मज़ेदार होगा। और लेफ्ट साइड का मतलब राइट साइड का पहाड़ अभी का बहुत ज़्यादा दूर है, तो रेंडर डिस्टेंस थोड़ी बढ़ा ली जाए, लैग तो बढ़ेगा। तो अभी भी दिखाई दिया कि नहीं दिखाई दिया? शायद अभी भी नहीं दिखाई दिया। हाँ दिखाई दिया, चलो पास से देख के आते हैं, क्योंकि इधर लेफ्ट साइड का जो नहीं राइट साइड का जो पहाड़ है काफ़ी ज़्यादा छोटा है और काफ़ी ज़्यादा दूर है, दूर पे भी है, दूरी पे है। देखो यहाँ पे है। अब आप लोग जस्ट इमेजिन करो, जो लेफ्ट साइड का पहाड़ है same to same right side भी बना दिया जाए, तो जस्ट आप लोग इमेजिन करना कि हमारा किंगडम कैसा दिखाई देगा। इमेजिन करो, इतना ज़्यादा ब्यूटीफुल दिखाई देगा कि सोचा भी नहीं होगा आप लोगों ने। तो भाई साहब हाल चाल तो अब ठीक ठाक होगा, लेकिन अब ठीक नहीं होगा, क्योंकि जो पहाड़ जो बनाना है पूरी हालत ख़राब होने वाली है। ये मेरे वर्ल्ड का सबसे ज़्यादा मेहनत वाली काम है। पहले रेंडर डिस्टेंस कम कर लेते हैं, नहीं तो लैग बढ़ेगा तो दिखा मज़ा नहीं आएगा। तो यहाँ पर मैं गार्डन बनाने वाला हूँ, काफ़ी ज़्यादा मस्त गार्डन, जो कि ये डायनासोर के पंख के नीचे जो छाया हुआ है उसके नीचे यहाँ पे बनाऊंगा। और जस्ट इसके अपोजिट साइड बनाऊंगा यहाँ पे, यहाँ पे नहीं मतलब कि उससे मेजरमेंट करके बनाएंगे, जो पहले बनाएंगे मतलब डायनासोर के स्टैचू के नीचे जब बनाएंगे तो लाइट इफेक्ट अच्छा आएगा, क्योंकि वहाँ पे अंधेरा रहेगा और टॉर्च वॉर्च जो बढ़ेगा काफ़ी ज़्यादा रियलिस्टिक दिखाई देगा। तो भाई साहब फाइनली राइट साइड का पहाड़ बन के तैयार हो गया। तो भाई साहब प्लान में कुछ चेंज हुआ है, जैसे कि मैं सोच रहा था कि लेफ्ट साइड के मतलब लेफ्ट साइड की जैसे ही ये स्नो वाली पहाड़ बने, लेकिन मैंने सोचा कि नहीं वैसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि वह अच्छा नहीं लगेगा ना। देखो मैं कुछ इमेज दिखा रहा हूँ, आप लोगों ने बचपन में कुछ इस प्रकार का नेचुरली इमेज ज़रूर देखा होगा, जो कि पहाड़ से पानी गिरता है, यानी नदी वहाँ से स्टार्ट होता है और जंगलों से होते हुए शाम के टाइम अपने जगह पे समुद्र में चली जाती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है वह इमेज। उसी तरह सेम टू सेम मैंने भी सोचा कि वैसा क्यों ना मैं भी बनाऊं, इसलिए मैंने भी राइट साइड के पहाड़ को छोटा रखा और वहाँ पे मैं अभी वृक्ष लगाने जा रहा हूँ, जो कि नेचुरली लुक देगा और फ्रेश दिखाई देगा, हरा भरा दिखाई देगा। जो कि आप लोगों ने एक, एक ये भी देखा होगा कि नेचुरली तरह से निकलता है और पहाड़ में ढुक जाता है, मतलब हमारे किंगडम के साइड से आएगा जाएगा। नदी भाई साहब नदी, ठीक है। तो मैं जल्दी जल्दी यहाँ पे ब्रिक्स लगाना स्टार्ट करता हूँ और बोन मिल से बड़ा बड़ा कर देंगे, तुरंत बड़ा हो जाएगा, मज़ा आएगा। और जस्ट मैं किंग गेट के सामने ही इधर ही साइड में ही हरा भरा रहेगा, इस जस्ट उसके गेट के जस्ट पीछे मैं स्नो वाली पहाड़ी बनाऊंगा, तो हो सकता है अच्छा लगे, ना लगे तो फिर इसी की तरह बना देंगे। तो भाई साहब इमेज जैसी कुछ लुक बन के तैयार हो गया है, जो आप देख रहे हो लेफ़्ट साइड का पहाड़ के ऊपर से पानी झरने से होते हुए गिरते हुए चली जा रही है पश्चिम की साइड में, राइट साइड, जो कि अब मज़ा आने वाला है, काफ़ी ज़्यादा सुंदर दिखाई देगा। शेडर पैक से तो और भी ज़्यादा सुंदर दिखाई देगा। अब काम है कि दोनों साइड में अब चलते हैं garden बनाने। अब मेन काम है अब garden बनाने का। अब garden जब बन जाएगा, अब अब garden का ट्यूटोरियल साथ में बनाएंगे। अब पहाड़ में क्या बनाना भाई साहब, पहाड़ तो वैसे भी जैसे जैसे बना दो कट कुट कर करके। तो ओके भाई साहब, garden बनाने के लिए पूरी सामग्री तैयार हो चुकी है, अब बस garden बनाना है और मेजरमेंट अब करना है कि बनाना कहाँ से है, कहाँ बनाए कि अच्छी तरह दिखाई दे। तो मेन काम अभी है कि हमको बनाना है तो डायनासोर के पंख के नीचे बनाना है, जहाँ पे अंधेरा थोड़ा ज़्यादा हो, ठीक है, ताकि टॉर्च की लाइटनिंग में इफेक्ट आए। तो अभी फ़िलहाल हम ज़्यादा सोचते नहीं हैं, एक जगह डिस मतलब एक जगह डिसाइड कर लेते हैं, यहाँ पे एक पॉइंट और राउंड बनाकर देखते हैं कि दूर से जाकर देखेंगे कि कैसा लग रहा है, ठीक है। तो मैं बनाना कुछ इस प्रकार से, जैसे कि हमारा गेट का जो बेस हम मैंने पहले ही बनाकर बताया था, सेम उसी तरह बनाना है, बस एक ब्लॉक कम कर लेना है बस। अब पहले मैं इसे राउंड तरह बना देता हूँ, ठीक है। उसके बाद मैं चेक करता हूँ दूर जाकर कि यह जगह परफेक्ट लग रहा है कि नहीं, उसके बाद पूरी काम चालू करेंगे, ठीक है। तो सात ब्लॉक का जैसे मैंने बताया था, तीन ब्लॉक इस साइड और फिर तीन ब्लॉक उस साइड, ठीक है। बस मेन ब्लॉक का जो है चिन्हासी है एक ऊपर रख दिया मैंने, ठीक है। उसके बाद अब तीन ब्लॉक इधर इस साइड भी हो गया, बस पूरे लेके सात ब्लॉक हो चुका है। अब उसके बाद जिस तरह मैंने वो बनाया था इस तरह दो ब्लॉक सेम उसी तरह बनाना है, फिर उसके बाद एक ब्लॉक, तो अब नीचे ही डायरेक्ट डालते चलते हैं, क्यों डिग करते हुए नीचे कुछ इस प्रकार से, ठीक है। बे तेरी की लॉग नहीं लगाना है, सैंड लगाना है। और जो मेरे पिछले video देखा होगा बेस वाली गेट का बेस वाला, वो समझता होगा, वो समझ गया होगा कि कैसे बनाना है। जैसे कि ये एक एक वाला जो हमने टर्न किया है वो तीन मैंने लगाया था अपने गेट के बेस में। जैसे कि अब तीन ब्लॉक नहीं रखना है, सिर्फ दो ब्लॉक का एक एक वाला टर्न करना है और फिर वैसी तरह दो ब्लॉक और फिर उसके बाद सेम सात ब्लॉक, इसी तरह जस्ट सात ब्लॉक और फिर इसको सैंड से फिलअप कर देना है, बस ऐसा ही करना है। तो हमारे garden का राउंड सर्कल फर्स्ट स्टेज बन चुका है।
तो भाई साहब मैंने ये लेफ़्ट साइड कुछ ज़्यादा ही उधर ही बना दिया था, जिससे कि वो परफेक्ट नहीं लग रहा था वहाँ पे। तो अब सही है, अब बिल्कुल डायनासोर के पंख के नीचे है, ठीक है। अब यहाँ पे अंधेरा भी हो जाता है, देखो टॉर्च बुझा कर, टॉर्च हटा कर देखते हैं, देखो अंधेरा हो जा रहा है यहाँ पे, अच्छा खासा लाइटनिंग इफेक्ट आएगा। देखो अंधेरा हो गया, मस्त लग रहा है। और सेम इसी तरह उस साइड भी बना देंगे। टॉर्च को फिर लगा देते हैं, नहीं तो क्रीपर और ज़ॉम्बी स्पॉन होने का डर है। तो अब हमें इसके चारों तरफ चार गेट बनाना है। तो चारों गेट बनाने के लिए और लॉक, ऑक लॉक का इस्तेमाल करेंगे, जो कि लगे कि हाँ ये खुद से बना हुआ है, मैंने नहीं बनाया हुआ, सिर्फ हमने इसको कटिंग किया हुआ है। तो हमें कुछ इस प्रकार से तीन तीन ब्लॉक का हाइट ऊपर कर लेना है ऑक लॉक से, कुछ इस प्रकार से, और गेट का साइज देना है, मतलब गेट की तरह दिखाई दे, ऐसा मतलब कि प्रतीत हो। गे पार्क कैसा भी बनाओ, गार्डन कैसा भी बनाओ, बस उसमें उसका नियम होना चाहिए, जैसे कि उसके अंदर स्विमिंग पूल जैसे थोड़ी सी पानी, उसमें से लाइटनिंग इफेक्ट आए और फ्लावर वाला और ऐसे कुछ हो फूल वूल, और उसके बाद कुछ लगे इधर उधर, दूसरा कुछ नहीं है, कुछ इस प्रकार से इसी तरह लगा देंगे। फिर उधर भी कुछ इस प्रकार से इसी तरह लगा देंगे, और उसके बाद इसके बीच में एक डट लगा देंगे, ठीक है, और ऊपर फिर से एक लॉक लगा देंगे, ठीक है, और चारों तरफ से कुछ इसी प्रकार से बना देना है, चारों तरफ से। अब इसके बाद ध्यान से देखना है, इसके जस्ट नीचे से ही एक ब्लॉक नीचे से ही, हाँ इसके जस्ट सेम टू सेम ही एक दोनों साइड एक एक ब्लॉक बढ़ा लेना है, एक एक ब्लॉक बढ़ा लेना है, ठीक है। अब थोड़ी नीचे से जाकर देखेगा कि कैसे दिखाई दे रहा है, ठीक है, कुछ इस प्रकार से दिखाई देना चाहिए। मैं ये तोड़ लूँ ज़रा, ठीक है। अब देखो, अब कुछ इस प्रकार से दिखाई देना चाहिए, चारों तरफ से कुछ इस प्रकार से बनाना चाहिए। अब कुछ इस वो डाली की तरह टर्न ऑन करते हैं इधर उधर, तो हमें अंदर के साइड में कुछ इस प्रकार से घुमाव बना लेना है, जैसे कुछ इस प्रकार से बना देना है। फिर उसके ऊपर एक और ब्लॉक, और फिर इसके जस्ट मतलब बाहर के साइड में लगा देना है, कुछ इस प्रकार से लगा देना है। इसमें कुछ झंझट वंझट नहीं है। फिर इसी तरह इस साइड भी, फिर अंदर के साइड में एक ब्लॉक, फिर इसके ऊपर, फिर इसके लेफ्ट साइड, बस हो गया। इसी तरह सेम टू सेम चारों तरफ फिर से देख लेते हैं किस तरह दिखाई दे रहा है, जस्ट इसी तरह चारों तरफ, ठीक है। ओके, तो मैंने चारों गेट कुछ इस प्रकार से बना दिया है, जो कि देखने में अभी उतना ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा होगा, एक डॉट छूट गया है। ये बन जाएगा ना तब अच्छा लगेगा, जब लाइटनिंग इफेक्ट और इसमें कुछ अंदर कुछ सामान सामग्री होगा तो अच्छा लगेगा, इस तरह नहीं अच्छा लगेगा, ठीक है। तो मैं पहले क्या करता हूँ, उसको ऑक लिप से इसको कवर करना है। मैंने ऑक लिप से इसमें रखा हुआ था, कहाँ है कहाँ है, हाँ नहीं मिला, कहाँ गया भाई, रखा तो था, हाँ ऑक लिप्स यही है, ठीक है। इसको ऑक लिप से कवर करना है, और लिप से क्योंकि कमी नहीं है, जितना ज़्यादा लिप्स लगा दो लेकिन लिप ट्री की तरह दिखाई दे, ज़्यादा भी लगाना भी नहीं चाहिए। और गार्डन की तरह ऐसा लगे कि हमने कट करके बनाया हुआ है, जस्ट वह पेड़ ही है। तो कुछ इस प्रकार से नीचे के साइड नहीं लगाना है, ऊपर के साइड कुछ इस प्रकार से इसको कवर कर देना है इसी तरह। और नीचे एक ब्लॉक, फिर नीचे एक एक ब्लॉक पे लगाते नहीं, लगाते रहना है, ठीक है, कुछ इस प्रकार से। और फिर अंदर के साइड में भी कुछ इस प्रकार से लगा देना है। अब video को कुछ सेकंड के लिए स्पीड करते हैं ताकि बोरिंग फील ना आए। और कुछ इस प्रकार से इसको कवर कर देते हैं चारों तरफ से। बाहर के साइड से पूरे की तरफ कवर कर देना है, लेकिन अंदर के साइड से नहीं करना है, ठीक है। गेट की तरफ से नहीं करना है, बाहर की तरफ से कर देना है कुछ इस प्रकार से। इधर भी कर देना है, एक लॉक्स भी नहीं दिखाई देना चाहिए, अंदर के साइड से दिखाई देना चाहिए, बाहर के साइड से दिखाई नहीं देना चाहिए। ऊपर के साइड भी कुछ इसी प्रकार से कवर कर देना है। अब कहाँ पे है? हाँ यहीं पे, ठीक है। अब उसको ऊपर आ देते हैं, फिर इसी तरह ऊपर भी कुछ इस प्रकार से लगा देना है। हबर हबर बोलते हैं, नहीं चलते कहाँ, <laughs> चलो इसी तरह चारों गेट को कवर कर देना है कुछ इस प्रकार से लिप्स से, ठीक है। बाहर तक की तरफ आकर देख लेते हैं कैसे दिखाई दे रहा है। कुछ ठीक ही दिखाई दे रहा है, बन जाने पर पूरा फ्रेश दिखाई दे रहा है। अभी तो कुछ बोरिंग सी दिखाई दे रहा होगा आप लोगों को, तो ठीक ही नहीं लगता है जी। <laughs> तो के मैंने चारों तरफ से लिप्स को लिप्स से कवर कर दिया है चारों गेट को। उसके बाद अब अंदर के साइड में, अंदर के साइड से पहले देख लेते हैं, उसके बाद बोलते हैं, ठीक है। अंदर के साइड से कुछ इस प्रकार से दिखाई दे रहा होगा, जो कि इतना ज़्यादा मैटर नहीं करेगा जब इसके अंदर एक पेड़ बनाएंगे, मतलब बीच में एक पेड़ बनाएंगे, लगे कि बीच में से एक पेड़ उगा हुआ है, ठीक है। और कुछ इस सबको कुछ इस प्रकार से अटैच कर देंगे, ठीक है। पहले अब चलते हैं बीच का एक सेंटर फाइंड करने, ठीक है। और उसको कुछ इसके इससे ओक वुड से बनाना है, जो कि तीन लॉग्स लगते हैं, तीन ओक लॉग्स जो सेंटर पहले फाइंड करते हैं, यहाँ से ले लेते हैं। इसके पास में ये कहीं से भी एक डिग कर लेते हैं, फिर इधर से भी एक सेंटर लेकर आते हैं और उसके बाद इस दोनों को मिला देंगे, मेन सेंटर हो जाएगा। बस यहाँ आकर एक डिग कर लेंगे, उसके बाद अब इसको मिला देंगे, मेन सेंटर अब ब्लॉक यही हो गया। अब यहाँ से पेड़ लगाएंगे, ठीक है, कुछ इस प्रकार से। अब इसको लंबा पेड़ करेंगे। जंप करने में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है, एक काम करते हैं, ये लाइटर को निकाल देते हैं, फास्ट में जंप कर पाएंगे। अब सही है। अब इसको कुछ इस प्रकार से कुछ मोटा वाली, मोटा तना वाला बनाना है, ऐसा नहीं कि कैसा भी बना दो, मोटा तना वाला वृक्ष बनाना है, ट्री बनाना है, अच्छा दिखाई दे नेचुरली, बिल्कुल नेचुरली, ठीक है। तो ओके भाई साहब, मैंने कुछ इस प्रकार से इसका एक मोटा तना वाला एक मोटा तना वाला एक वृक्ष बना दिया, उसको आसपास डाली वाली लगा दिया। अब इसको फिर लिप्स से कवर करना है बहुत मस्त तरीके से, ठीक है, ताकि अच्छा दिखाई दे।
ठीक है, आपको भी कुछ इस प्रकार से बनाना चाहिए तो बना लो, ऐसे कुछ है नहीं इसमें, कुछ मन करे तो बनाओ, मन करे तो ना बनाओ, जिस तरह बनाओ बनाते रहो। ठीक है, अब लिप से मैं कवर करने चालू करता हूँ इसको। तो मैंने गेट की तरह इसको भी थोड़ी आसपास से इसको लिप से थोड़ी थोड़ी कवर कर दिया है। अब इसको है कि पूरे साइड से इसको लिप से कवर करना है पेड़ की तरह, इतना ही पर नहीं छोड़ना है, नहीं तो नंगा पंगा की तरह दिखाई देगा। अब इसको कुछ इस प्रकार से डाली की तरह झुकाना है, पेड़ की तरह झुकाना है। ठीक है, कुछ ज़्यादा नहीं ऊंचा हो गया। ठीक है, अब इसके बाद अब इसको लिप्स से, जितना लिप्स से ढक दो इसको, कोई कमी नहीं है लिप्स की। चलो अब लगाना चालू करते हैं। रैंडमली कहीं भी हाथ चलते चलते रहना चाहिए, ऊपर नीचे आगे पीछे, उतना खास देखना नहीं है, जहाँ पे लगता चले लगाते चलो। मैं छिया बढ़िया भाई। तो नई सुबह में गार्डन की स्वागत है। और तो मैंने इधर उधर क्या बोलते हैं, हे बेल भी लगा दिया है ताकि अच्छा लुक लुक अच्छा है। वो शेडर पैक, शेडर पैक और जो क्या बोलते हैं दूर से देखते हुए, तो दूर से देखते हुए अपने गार्डन को भाई बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है। खुशी ये हो रही है कि अपनी खुद की एक डिज़ाइन है। अंदर जाने के लिए मैंने पूरे रास्ते ब्लॉक कर रखा है क्योंकि फैंस अच्छे नहीं लग रहे थे, तो मतलब वो वाली गेट वाली फैंस अच्छे नहीं लग रहे थे, इसलिए मैंने वो उसको हटा दिया है। अंदर जाने के रास्ता मैंने इसलिए ब्लॉक कर रखा है क्योंकि पहले इसको लुक के देखो भाई। और यहाँ पे देखो, इसके लिए, इसके लिए मैंने, इसके लिए, इसके लिए, इसी गधे के लिए मैंने बंद कर रखा है, लेकिन ये गधा नहीं है, बहुत ज़्यादा प्रो है भाई, ये खुद अपना काम खुद कर लेता है। और ये देखो मैंने लैटर्न को किस प्रकार से यूज़ किया है। सी लैटर्न नहीं मिला हमको, क्या करे भाई सब, एक कवा चुप चलाओ यार, क्या काम काम करता है, शांत रहो। देखो भाई मस्त लग रहा है, ये झूला है, गार्डन में एक झूला भी होना चाहिए। एक साइड का फैंस का हो गया, मतलब कि ट्रैप डोर का हो गया भाई साहब। और ये देखो कितना मस्त ऊपर से चू रहा है। अब कभी लस कैप में जाएंगे तो लस कैप में से जाकर वो वाला जिसमें से खूब मस्त मस्त नहीं चूता है वही चूलाएंगे, मतलब खूब मस्त ऐसे, मतलब देखोगे तब था लगेगा। छोड़ो उसको, अभी video को बंद करते हैं क्योंकि हम खुद की एक टेक्सचर पैक पर वर्क कर रहे हैं जो कि बहुत ज़्यादा हार्ड टेक्सचर पैक बनाऊंगा, जिसको देख कर मज़ा ही आ जाएगा अलग। मैं अपनी खुद की टेक्सचर पैक, मतलब कि खुद की टेक्सचर पैक नहीं, मतलब एक कस्टमाइज टेक्सचर पैक बना रहा हूँ जो कि नहीं पसंद आता है, कोई पसंद नहीं आता है तो बहुत बोरिंग फील होता है। इसलिए मैं खुद की पसंद की एक कस्टमाइज टेक्सचर पैक बनाने वाला हूँ जो कि सबसे अलग हट कर रहेगा, मज़ा आ जाएगा देखने में, क्या ही बोले। तो okay guys, thanks for watching. Free की बकवास को यहीं बंद करते हैं, अगले video में गार्डन के साथ आएंगे दूसरी ले और तीसरी ले।